सब्सक्राइब करें हिंदी न्यूस चैनल को और सबसे पहने न्यूस पाने के लिए घंटे को ज़रूर दबाए Honda City BS6 पेटरोल की बुकिंग कई डिलर्शिप में अधिकारिक रूप से शुरू कर दी गई है Honda City BS6 को बारतिय बजार में इस महिने में लॉंच किया चा सकता है Honda City BS6 की बुकिंग शुरू होने के बारे में कंपनी ने अभी तक कोई जानकारी नहीं दी है City को हाली में पेटरोल PS6 का सर्टिफिकेट मिला है तदा इसकी जानकारिया सामने आई है Honda City को डीजल BS6 का सर्टिफिकेट नहीं पिल पाया है कहा जा रहा है कि City BS6 की डिलरशिप दिसंबर के पहले अफते में शुरू की जा सकती है हाला कि ये कंपनी के डिलीवरी पे डिपैंड करता है कि ये कैसा होगा Honda City में 1.5 वीटर पैटूल BS6 इंजन लगाया गया है ये इंजन 119 बेच्पी का पावर बदान कर पाने में सक्षम है इसमें मैन्यूल गेरबॉक्स टेंडर रूप से लगाया जाएगा हाला कि और्टमेटिक का विकल्फ होगा या नहीं इस बात की बुष्टी नहीं हो पाई है Honda City BS6 को 4 वेरियंट में लाया जाना है वर्तमान मॉडल की तरह ही 4 वेरियंट ACV, V, V, VX, Tata, VZ वेरियंट में ही लाया जाएगा वर्तमान मॉडल के मुकाबले इसकी कीमत में 40,000 से 50,000 रुपे की वृद्धी की जा सकती है Honda City में इसके अलावा और कोई बदलाब नहीं किये जाना है जहां तक डीजल BS6 की बात है तो ये भी कमपनी की यूजना में शामिल है लेकिन इसे अपरेल 2020 के आसपास लाया जा सकता है कमपनी वर्तमान में अंतराश्टिय बजार में Honda City के नई जनरेशन मॉडल को उताने की तियारी कर रही है बारतिय बजार में नई जनरेशन City को अगले साल के माध्यम में उताया जा सकता है चुकि Honda City BS6 पेट्रोल की बुकिंग की पतिकरिया की घोषना अधिकारिक तौर बर नहीं हुई है ऐसे में आप अपने नजदीकी डिलर्शिप से इस बात की पुष्टी कर सकते है Honda जल्दी अन्य मॉडलों को भी BS6 अफ्तार में लाने में जुटा हुआ है Honda City BS6 के लॉंच साइट अन्य जानकारियों की घोषना कमपनी जल्दी साजा करवा सकती है तो दोस्तों आपको एक कार कैसी लगी क्या आप इसको खरीदेंगे अपनी रह में कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर बताए अगर आपके वीडियो पसंद आए तो आज की वीडियो को लाइक करें बिना लाइक करें इस वीडियो को मज जायेगड दोस्तों आपका एक लाइक चैनल को बहुत संपोर्ट करता है ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल हिंदी न्यूस को सब्सक्राइब करें वीडियो को जितना हो जगे आम आपने तक शेयर करें मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों